प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
पाँच सितंबर बृहस्पतिवार। पहला पाठ नबी ईसाईस का ग्रंथ। प्रभु यह कहता है, मैं जो उपवास चाहता हूँ वह इस प्रकार है। अन्याय की बेड़ियों को तोड़ डालो, जुए के बंधन खोल दो, पददलितों को मुक्त करो और हर प्रकार की गुलामी समाप्त कर दो। अपनी रोटी भूखों के साथ खाओ, बेघर दरिद्रों को अपने यहाँ ठहराओ। जो नंगा है उसे कपड़ा पहनाओ और अपने भाई से मुंह न मोड़ो। तब तुम्हारी ज्योति उषा की तरह फूट निकलेगी और तुम्हारा घाव शीघ्र ही भर जाएगा। तुम्हारी धार्मिकता तुम्हारे आगे आगे चलेगी और ईश्वर की महिमा तुम्हारे पीछे पीछे आती रहेगी। यदि तुम पुकारोगे तो ईश्वर उत्तर देगा, यदि तुम दुहाई दोगे तो वह कहेगा, देखो मैं प्रस्तुत हूँ। यदि तुम अपने बीच में से अत्याचार दूर करोगे, किसी पर अभियोग नहीं लगाओगे और किसी की निंदा नहीं करोगे, यदि तुम भूखों को अपनी रोटी खिलाओगे और पददलितों को तृप्त करोगे, तो अंधकार में तुम्हारी ज्योति का उदय होगा और तुम्हारा अंधकार दिन का प्रकाश बन जाएगा।
प्रभु सदा ही तुम्हारा पथ प्रदर्शन करेगा और मरुभूमि में भी तुम्हें तृप्त करेगा। वह तुम्हें बल प्रदान करेगा। तुम सींची हुई वाटिका के सदृश होंगे, ऐसे स्रोत के सदृश जिसकी जलधारा कभी नहीं सूखती। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या एक से ग्यारह तक। एक दिन यीशु गेनेसरत की झील के पास थे। लोग ईश्वर का वचन सुनने के लिए उन पर गिरे पड़ते थे। उस समय उन्होंने झील के किनारे लगी दो नावों को देखा। मछुए उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। यीशु ने सीमोन की नाव पर चढ़कर उसे किनारे से कुछ दूर ले चलने के लिए कहा। इसके बाद वो नाव पर बैठकर जनता को शिक्षा देने लगे। उपदेश समाप्त करने के बाद उन्होंने सीमोन से कहा, नाव को गहरे पानी में ले चलो और मछलियां पकड़ने के लिए अपने जाल डालो। सीमोन ने उत्तर दिया, गुरुवर, रात भर मेहनत करने पर भी हम कुछ नहीं पकड़ सके, परंतु आपके कहने पर मैं जाल डालूंगा। ऐसा करने पर बहुत अधिक मछलियां फंस गई और उनका जाल फटने को हो गया। उन्होंने दूसरी नाव के अपने साथियों को इशारा किया और वे आकर हमारी मदद करो। वे आए और उन्होंने दोनों नावों को मछलियों से इतना भर लिया कि नावें डूबने को हो गई। ये देखकर सीमोन ने यीशु के चरणों पर गिर कर कहा, प्रभु, मेरे पास से चले जाइए, मैं तो पापी मनुष्य हूँ। मछलियों के जाल में फंसने के कारण आओ उसके साथ ही विस्मित हो गए। एक ही दशा याकूब और योहन की भी हुई। ये जबदी के पुत्र और सीमोन के साझेदार थे। यीशु ने सीमोन से कहा, डरो मत, अब से तुम मनुष्यों को पकड़ा करोगे। वे नावों को किनारे लगाकर और सब कुछ छोड़कर यीशु के पीछे हो लिए। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज सितंबर महीने के पाँच तारीख है। आज के दिन पवित्र कलीसिया मदर तेरेसा को याद करती है। मदर तेरेसा का जन्म विदेश में हुआ था, अल्बानिया देश में 1910 में, अगस्त महीने के 26 तारीख को। और वे 18 साल की उम्र में कॉन्वेंट में ज्वाइन किया और एक साल के बाद वे कलकत्ता भेजी गई। तब से हमारे देश में उसने निवास किया। कलकत्ता में उनका कार्य लगा अंग्रेजी मीडियम स्कूल में शिक्षा देने के लिए और बड़े-बड़े संपन्न और सम्राट और कुलीन लोगों के बच्चे वहाँ पर आते थे। मदर ने बच्चियों को खूब सिखाए, इस गुरु के काम में वो लगी थी, परंतु उसने देखा कलकत्ता के गरीब बस्तियों में अनपढ़ बच्चे, अनाथ बच्चे और बूढ़े बुढ़िया जो सड़कों पर पड़े थे, और ऐसे लोगों को देखकर म-, मदर के दिल में उनके प्रति विशेष अनुराग हो गया और उसने कॉन्वेंट को छोड़ दिया। और उसने इन लोगों की सेवा करने के लिए कलकत्ता के जो काली माई का मंदिर है वहाँ पर उन्होंने शरण लिया और वहाँ के पुजारी मदर की मदद किया। हम जानते हैं कि वहाँ से शुरू हो गया मदर का कार्य। आज जो मिशनरीज ऑफ चैरिटी नाम से पूरे विश्व में फैले हैं। मदर को, मदर की इस सेवा देखकर भारत सरकार ने भी उनके साथ दिया। कलकत्ता उस समय बंगाल के जो चीफ मिनिस्टर बी सी रॉय, उसने जवाहरलाल नेहरू से मदर से मुलाकात किया था, करवाया था। आवते हुए बहुत भारत में मदर के इतने सम्मान के साथ सेवा में सरकार के तरह से भी प्रोत्साहन मिलते थे, कलीसिया की तरह से भी मदर की जो संस्था मदर ने शुरू किया उसको पूरे के पूरे कलीसिया ने समर्थन किया। जब पोप पॉल छठवां भारत में आए थे यूक्रिस्टिक कांग्रेस के उपलक्ष्य में, संदर्भ में, और मदर से मुलाकात हुआ था, तब से मदर को पूरे विश्व के कलीसिया ने मदर का समर्थन करने लगा। इसके बाद नोबेल प्राइज उनको दिया, मिल गया और भारत सरकार ने उनको भारत रत्न का उपाधि भी दे दिया और वे पूरे देश में अपने कार्य करते रहेगी। मदर तेरेसा की संस्था इतनी बड़ी संस्था हो गई है और मदर तेरेसा की मृत्यु हम जानते हैं कि ये इसी दिन उन्नीस सौ अट्ठानबे में हुआ था।
और उनकी मृत्यु के दिन को कलीसिया उनके सम्मान में त्योहार के रूप में मनाती है। भारत सरकार ने उनकी मृत्यु, उनका जो अंतिम संस्कार है उसको देने के पूरे देश विदेश के लोगों को आने के लिए प्रबंध किया और उनका बड़े सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार दिया गया। और राष्ट्रों के अधिपति भी देश में आए थे संत पिता के प्रतिनिधि के रूप में। उस समय के वाटिकन विदेश मंत्री के जो कार्य करते हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वे भी आए थे। हम इस महान ये आत्मा को धन्यवाद देते हैं। उन्होंने बहुत लोगों को जीवन दिया है, विशेष करके गरीबों के लिए, अनाथों के लिए, और ये सम्मान का पात्र है। आज के दिन हमारे देश में शिक्षकों का दिवस मनाया जाता है, द टीचर्स डे, क्योंकि सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो भारत का सबसे पहला उपराष्ट्रपति थे, वो शिक्षक थे और पूरे देश में कई यूनिवर्सिटी में वो वाइस चांसलर भी थे गए और उनके जन्म दिवस है आज के दिन और पूरे देश में शिक्षक दिन मनाया जाता है। हम इन सब महात्माओं से प्रेरणा ले सकते हैं। मदर तेरेसा ने हमें सिखाया है कि जो छोटे से छोटे भाइयों के लिए जो हम सेवा करते हैं, हम यीशु की सेवा करते हैं। और सर्वपल्ली राधाकृष्ण ने हमें सिखाया है, स-, सर्वधनार प्रधानम, जो विद्याधनम सर्वधनार प्रधानम, विद्या ज्ञान सभी धनों से सबसे महत्वपूर्ण धन है। शिक्षा मनुष्यों को, व्यक्तियों को, इंसान को वो सशक्तिकरण का प्रथम स्थान शिक्षा के लिए। शिक्षा ही हमें सशक्तिकरण करती है। शिक्षा के बिना आ-, आगे बढ़ना मुश्किल है। इन महात्माओं का आज हम याद करेंगे। आज के प्रथम पाठ में हम जब पढ़ते हैं कुरिन्थियों के नाम पौलुस का पत्र, इसे हम आजकल पाठ पढ़ सुन रहे हैं। पौलुस आज उनको बताते हैं कि कोई अपने को धोखा ना दे। यदि आप लोगों में कोई अपने को संसार की दृष्टि से ज्ञानी समझता हो तो वो सचमुच ज्ञानी बनने की अपने को मूर्ख बना ले। कहते संसार की दृष्टि में ज्ञानी होना है, जिनके पास ज़्यादा बुद्धि है, जो डिग्री है, ये सब संसार की दृष्टि से ज्ञानी है। संसार की दृष्टि से ज्ञानी वही है, वो अपनी कमा सकते हैं और बड़े-बड़े ऊंचे पद तक जा सकते हैं और पैसा वाला ही संसार में ताकत वाला है। ऐसे एक संसार में हम रहते हैं। संसार के दृष्टि में सबसे ताकत वाला, सबसे सक्सेसफुल व्यक्ति वही है जो सबसे महान राष्ट्र का अधिपति बने, राजा बने, परंतु यीशु की दृष्टि में वो सक्सेस नहीं है। यीशु की दृष्टि में गेहूँ का दाना मिट्टी में गिरकर मर जाए तभी उनसे एक नया पौधा आ जाए, वही सक्सेस है, वही सफलता है। यीशु की दृष्टि अलग है। यीशु ने कहा था, मैं सेवा करवाने के लिए नहीं, सेवा करने के लिए और अपने आप को समर्पित करके संसार के उद्धार के लिए अपने को बलिदान के रूप में समर्पित करने के लिए आया हूँ। यीशु की दृष्टि अलग है। इसे पौलुस कुरिन्थियों के विश्वासियों को कहते हैं कि संसार के दृष्टि में यीशु के क्रूस की मृत्यु सबसे बड़ा केवल अपमान नहीं है, सबसे बड़ी विफलता है, जिंदगी के सबसे बड़ी बर्बादी है। परंतु ईश्वर की दृष्टि में यह महान बलिदान संसार के उद्धार के लिए है। हाँ, क्रूस ईश्वर का प्रेम का चिन्ह बना है। बलिदान और ये संपूर्ण बलिदान जो यीशु ने किया था, ये सबों के लिए आदर्शमय हो गया। यीशु ने अपने शिष्यों के पैर धोकर उनसे कहा, मैं तुम्हें एक नमूना दिखाता हूँ, तुम भी ऐसा करो। संसार में ये सत्ता और अधिकार ये सेवा के लिए प्रभु ने अपने शिष्यों से कहा, तुमसे जो सबसे बड़ा है वो सेवक बने। यही प्रभु की शिक्षा यही है। संसार का ज्ञान अलग है, संसार जिसको ज्ञान मानते हैं वो अलग बात है। वहाँ सत्ताधारी शासन करते हैं और लोगों के ऊपर अधिकार पाना ही सफलता है। एक अधिकार खो देना, दूसरों की सेवा करना, ये संसार के दृष्टि में मूर्खता है। इसलिए पौलुस आगे विश्वासियों कहते हैं, आप लोग मनुष्यों के बुद्धि पर गर्व ना करें आप, क्योंकि सब कुछ आपका है। यीशु के साथ मिलने के कारण आपके बीच एकता होनी चाहिए। हम जानते हैं सब इंसान ईश्वर से आए हैं, ईश्वर के प्रतिरूप में बनाया गया है, इसलिए हमारे बीच किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। यीशु ने हमें सबों की शिक्षा दी है कि हर इंसान मूल्यवान है और हर इंसान ईश्वर की प्रतिरूप में बनाए गए, इसलिए जाति भेद या वर-, वर्ण भेद, राष्ट्र भेद, भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार की ये भिन्नता नहीं होनी चाहिए।
हम सब ईश्वर की संतान होने के कारण एक दूसरे के साथ सम्मान का व्यवहार भी करना है, ऊंच नीच का नहीं, और सबों की सेवा करना, इसके द्वारा ही हम सबों का कल्याण दे सकते हैं। सत्ता और कुर्सी सेवा के लिए है। कलीसिया में भी इस, इस बात को समझने की जरूरत है। जितनी भी जिम्मेदारियां आपको मिलती हैं वो आपको सेवा करवाने का एक रीति नहीं, एक अवसर नहीं, सेवा करने का अवसर है। और विश्वासियों की सेवा करना यही जिन लोगों का जिम्मेदारी है। जैसे कलीसिया में हम लोग कहते हैं ये कुछ शेपर्ड की जो अनुकरण करते हुए, भले गडरिया का अनुकरण करते हुए सबों की सेवा में लग जाना, हर प्रकार के भेदभाव मिटा देना, यही ईश्वर की तरह से, यही ईश्वर की प्रज्ञा है, संसार की प्रज्ञा नहीं। आज के सुसमाचार में हम देखते हैं, आज के सुसमाचार में हम देखते हैं पेतरुस का बुलाहट। यीशु शिष्यों को चुने दे। मार्कुस और मत्ती के सुसमाचार में हम अलग तरह से देखते हैं कि यीशु ने उनसे कहा मेरा अनुकरण करो, और यीशु ने उनको ऐसा पुकारा और उनको चुना। लूकास के सुसमाचार में इस तरह का नहीं कि विशेषता है, पेतरुस को जिस तरह प्रभु ने चुना। चालीस दिन के उपवास के बाद सुसमाचार की घोषणा करते रह गए थे और ऐसे वे अपने गांव में गए थे, तब वहाँ पर उनका तिरस्कार हुआ था। और आगे आप प्रभु आते हैं कफरनहूम में, वहाँ पर सभागृह में शिक्षा देते हैं और यीशु शिक्षा देते हुए कफरनहूम के एक म-, सभागृह में एक अवधूतग्रस्त व्यक्ति को चंगाई देता है। लूकास के सुसमाचार के अनुसार इसके बाद पेतरुस के घर जाते हैं, वहाँ पर उनके सास माई जो बीमार थी उनको चंगाई का वरदान देते हैं। ये विश्राम का दिन था, इसलिए सूर्यास्त होने के बाद ही लोग चलने फिरने लगते थे, इसलिए बहुत बड़ी भीड़ पेतरुस के घर के सामने आ गया। वहाँ पर यीशु ने रोगियों को चंगाई दिया, बहुत उनको स्वास्थ्य लाभ हुआ। और यीशु गांव-गांव में घूमते थे, सुसमाचार की घोषणा करते थे। ऐसे करते हुए आज प्रभु आते हैं। आज के पाठ में जो लूकास के सुसमाचार अध्याय पाँच है, लुकस ने कहा यीशु गेनेसरत की झील के पास आए और यीशु वहां पर झील के सामने आया था, गेनेसरत आए थे और ईश्वर का भजन सुनने के लिए बहुत भीड़ भी आ गई। पेत्रुस और साथी पूरे रात मछली पकड़ में लगे थे, परंतु कुछ भी नहीं मिला। ये दो नाव यीशु ने देखा, मछुए उनसे उतर गए, जाल साफ कर रहे थे। ये तो बहुत बुरा काम भी है। सीमोन और उसके साथी अपने नाव किनारे करके जाल साफ कर रहे थे। दूसरे नाव पर हम जानते हैं और दो लोग थे, सबदी के पुत्र यूहन्ना और उसका भाई याकूब। ये लोग भी अपने नाव साफ कर रहे थे। सब के पूरा रात निराश हो गया। यीशु ने सीमोन का नाव चुना और उसमें बैठ गया। सीमोन से कहा, नाव गहरे पानी में ले चलो और मछलियां पकड़ने के लिए अपने जाल डालो। यीशु तो पेशे से कारपेंटर है, बढ़ई का काम करने वाला है, मछली कभी पकड़े भी नहीं है। और ये नासरत से आए, इनको ये सब बातें शायद मालूम नहीं है। पेत्रुस जन्म से ही मछुआ है। आए मछली पकड़ना उनका काम था, उनकी जीविका था, इसलिए वो इसमें एकदम ये तो खिलाड़ी है। परंतु यीशु ने उनसे कहा कि तुम नाव गहरे पानी में ले चल। उत्तर में सीमोन ने कहा, गुरुवर, पूरा रात हम लोगों ने मेहनत किया है, कुछ भी नहीं पकड़ा है, परंतु आपके कहने पर मैं कर दूंगा। पेत्रुस ने आज्ञा पालन करके यीशु के कहने पर गहरे पानी में चले जाते हैं और जाल डालते हैं। ऐसे करने पर बहुत ज़्यादा मछली मिल गई। पेत्रुस ने देखा कि ये बढ़ई, ये साधारण व्यक्ति नहीं है, ये बढ़ई ईश्वर का ये अभिव्यक्ति है। ईश्वर का जैसे ये प्रकट हो गया हमारे सामने। इसलिए कहते हैं यीशु के पैरों तले वो नतमस्तक होकर सीमोन पेत्रुस यीशु के चरणों पर गिर कर कहा, प्रभु मेरे पास से चले जाइए, मैं तो पापी मनुष्य हूँ। मूसा जानते हैं कि ईश्वर के सामने खड़े होने के लिए वो योग्य नहीं है। जो कोई ईश्वर के सामने आते हैं ये अपनी असलियत को उसको मालूम पड़ जाता है। कहते प्रभु मैं पापी हूँ। सीमोन पेत्रुस ने भी एक ही कहा था, परंतु यीशु ने सीमोन पेत्रुस से कहा, अभी तुम मनुष्यों को पकड़ाओ करोगे। ये पेत्रुस का बुलाहट था। यीशु ने उनसे कहा, नहीं कहा तुम आओ मेरे अनुकरण करो। यीशु ने उनसे कहा अब इसे तुम मछली पकड़ने वाला नहीं, मनुष्यों को पकड़ने वाला हो जाएगा। पेत्रुस और साथियों ने अपने नाव किनारे करके यीशु के अनुयायी बन गए, यीशु के पीछे हो लिए। यीशु हम हर एक को बुलाते हैं सेवा करने के लिए। जिस मदर तेरेसा को बुलाया, वही ईश्वर हम हर एक विश्वासी को बुलाते हैं, हर एक इंसान को बुलाते हैं, क्योंकि सेवा धर्म सबसे महान है। सेवा धर्म, सेवा के द्वारा हम ईश्वर की सेवा करते हैं। सेवा के द्वारा हम, जैसे प्रभु यीशु ने अपने अंतिम न्याय के दो दृष्टांत कहा, जब तुमने ये छोटे से छोटे भाइयों के लिए तुमने जो कुछ किया, तुमने मेरे लिए किया है। मदर तेरेसा ने भी हमें ये सिखाया है। आइए हम प्रार्थना करें। हे प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं आज के संत के लिए, मदर तेरेसा के लिए। वो हमारे देश में आई, हमारे जैसा बनी, हमारे लोगों की सेवा की। उसकी ख्याति पूरे दुनिया में फैली है, परंतु उसने उस पर ध्यान नहीं दिया। हर एक गरीब का वो ध्यान, उन्होंने ध्यान दिया और उनकी सेवा में पूरे के पूरे लग दिए। हजारों लाखों बच्चों के लिए वे माँ बनी और उनकी सेवा में वो लगी और उनको नया जीवन दिया और बहुत बच्चे अपने जीवन में सफलता की ओर बढ़ा। हे प्रभु, आज के पाठों के लिए हम धन्यवाद देते हैं। हमारे बीच एकता का ये आह्वान है। एकता के लिए हमें बहुत कुछ खो देना पड़ता है। गेहूं का दाना मिट्टी में मिलकर मर जाना है, तभी वो नया पौधा बनेगा। एक दूसरे के ऊपर शासन करने के लिए नहीं, सेवा करने के लिए तुमने हमें चुना है। जिस तरह पेत्रुस का अनुभव हुआ प्रभु की उपस्थिति का और उनके जीवन में जो परिवर्तन आ गया, हम इसके लिए धन्यवाद देते हैं। हमारे जीवन में भी वो परिवर्तन आ जाए, हम अपनी असलियत को, अपनी कमी को, अपनी पापमय जीवन को देख ले और उसको बदलने में हम सक्षम हो जाए। इसलिए हमें कृपा दे। ये प्रभु, ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।